बच्चों नमस्कार, हमारा आज का टॉपिक है block diagram of digital storage oscilloscope. तो जैसा कि हम इसके एमसीक्यू क्वेश्चन स्टडी कर रहे हैं, तो हमें इन्हें अच्छे से समझने के लिए इसके हर एक ब्लॉक की वर्किंग हमें पता होना बहुत जरूरी है कि इसका हर एक पार्ट काम कैसे करता है। तो हम इसकी वर्किंग अच्छे से देखते हैं। ये जो डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप है, बेसिकली होता क्या है, कुछ नहीं है, ये सीआरओ का एडवांस वर्जन होता है। सीआरओ मतलब कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। तो ये भी एक ऑसिलोस्कोप है, डिफरेंट टाइप के सिग्नल्स को शो करने का काम, डिस्प्ले कराने का काम करता है डीएसओ। ये एडवांस क्यों है? क्योंकि इसमें मेमोरी यूज हो रही है। ये मेमोरी डिजिटल सिग्नल को स्टोर करने का काम करती है, इसलिए ये सीआरओ का एडवांस वर्जन है। ठीक है बच्चों, <clears throat> तो मतलब इसके अंदर इनपुट सिग्नल देखते हैं हम। इसका सबसे पहले इनपुट सिग्नल है, इसमें डिफरेंट टाइप के सिग्नल्स हो सकते हैं, sine wave, cosine wave, triangular wave, जो हमारे फंक्शन जनरेटर से हमें मिल जाते हैं। तो ये सभी हमारे लिए इनपुट सिग्नल रहेंगे। <clears throat> तो ये इनपुट सिग्नल के जो नेक्स्ट स्टेज है, इसमें क्या-क्या लगा हुआ है हम देखते हैं। इनपुट सिग्नल के बारे में हमने अच्छे से पढ़ लिया है। वर्टिकल एम्पलीफायर और इनपुट अटेनुएटर। इनपुट अटेनुएटर का काम क्या होता है? इनपुट अटेनुएटर का मतलब है सिग्नल की स्ट्रेंथ को कम करने के लिए, या फिर हम कह सकते हैं कि अनवांटेड सिग्नल को मेन सिग्नल में से हटाने के लिए। जैसे नॉइस हो गई या कुछ भी अनवांटेड सिग्नल हो गया, हमें कई बार जरूरत पड़ जाती है अटेनुएटर की, तो ये अटेनुएटर का मेन काम होता है। ठीक है बच्चों, तो इसका अटेनुएटर का हमने काम देख लिया। तो वर्टिकल एम्पलीफायर क्या है? वर्टिकल एम्पलीफायर सिग्नल की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए यूज होता है, मतलब सिग्नल की स्ट्रेंथ को बूस्टअप करने के लिए वर्टिकल एम्पलीफायर का यूज करते हैं। जो ये सेक्शन है इस साइड जा रहा है, ये वर्टिकल सेक्शन प्लेट का हमने सेक्शन दिखा हुआ है। ये जो सेक्शन है, ये सेक्शन हमने दिखा रहा है हॉरिजॉन्टल वर्टिकल प्लेट का। ठीक है, जो वर्टिकल सेक्शन प्लेट के ब्लॉक्स लगे हुए हैं, सैंपल एंड होल्ड सर्किट इसका पहला है, ए टू डी कन्वर्टर इसमें लगा हुआ है। ये दोनों के दो स्टेजेस मिलाकर हम अपने सिग्नल को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। तो हम देखेंगे कि कैसे होता है डिजिटल फॉर्म में ना कन्वर्ट। दोनों को मिलाकर हम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। वो डिजिटल फॉर्म हमारा मेमोरी में स्टोर होता है, क्योंकि किसी भी सिग्नल को मेमोरी में स्टोर करने के लिए उसको डिजिटल में कन्वर्ट करना बहुत ही जरूरी है। इसलिए ये दोनों स्टेज मिलकर एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट कर देते हैं। तो उसके बाद हम उसे मेमोरी में स्टोर कर लेते हैं। तो इन दोनों के बारे में हम थोड़ा स्टडी करते हैं। तो <clears throat> memory के अंदर सिग्नल हमारा सेव हो जाएगा, जो डिजिटल सिग्नल होगा इस मेमोरी के अंदर।
इसके बाद ये सिग्नल कहाँ जाता है, ये डाटा आउट लिखा हुआ है। ये सिग्नल जो डाटा आउट होने के बाद हमारा डी टू ए नीचे चला जाता है। तो सैंपल एंड होल्ड सर्किट का काम देखते हैं हम। सैंपलिंग करना इसका मेन काम होता है। मान लो एक एनालॉग सिग्नल हम ले लेते हैं, साइन वेव हमने ले ली, तो वैसे तो अगर देखा जाए तो साइन वेव के ऊपर बहुत कॉन्टिन्यूस सिग्नल है, बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, लाखों करोड़ों पॉइंट्स होंगे इसके ऊपर, लेकिन हमने कुछ सैंपल्स मार्क कर रहे हैं हम इसके ऊपर ना, तो कुछ सैंपल्स लेते हैं इसके ऊपर जो रेड कलर से मैं दिखा रहा हूं आपको। तो जो इसकी जो मिनिमम फ्रीक्वेंसी होगी वो two times of sampling frequency रखनी पड़ेगी ताकि हम दोबारा इस सिग्नल को रिकवर बैक कर सकें। तो ये जो रेड कलर से आपको लाइंस दिखाई जा रही हैं ये इसके सैंपल्स हैं, तो हमने इसके अंदर कुछ सैंपल्स ले लिए हैं, तो ये हमारी कहलाएगी सैंपलिंग। तो ये इस तरह से हम इसके सैंपल्स को अच्छे से ड्रॉ कर सकते हैं जैसे कि हम कर रहे हैं। तो ये इसकी सैंपलिंग हो जाएगी, ठीक है बच्चों। <clears throat> तो हमें इसकी सैंपलिंग का अच्छे से पता चल गया। अब होल्ड का क्या मतलब है? होल्ड का मतलब है कि थोड़ी देर के लिए सिग्नल को होल्ड कर लेना। तो जैसे थोड़ी देर के लिए यहीं पे होल्ड हो जाएगा ऐसे ऐसे, तो ये फ्लैट बन जाएगा। तो जब ये सिग्नल हमारा फ्लैट बन जाएगा तो किस तरह से ड्रॉ होगा ये देखते हैं। तो ये पल्स की फॉर्म में ड्रॉ हो जाएगा क्योंकि ऊपर से फ्लैट बन चुका है ना हमारा सिग्नल। तो ये हमारा जो सिग्नल है वो पल्स की फॉर्म में ड्रॉ हो गया है। मतलब सैंपल एंड होल्ड सर्किट ने हमारा जो कॉन्टिन्यूअस सिग्नल था वो इस पल्स की फॉर्म में ड्रॉ कर दिया है, कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है बच्चों। तो ये जो हमारा सैंपल एंड होल्ड सर्किट है, इसके बाद हमारी ये जो पल्स सिग्नल है ये आउटपुट हमारी जाएगी ए टू डी कन्वर्टर पे। <clears throat> तो ये ए जो ए टू डी कन्वर्टर है, ए टू डी कन्वर्टर हमारा क्या काम करेगा, क्वांटाइजेशन का काम करेगा बच्चों। क्योंकि एनालॉग से डिजिटल में हमें सिग्नल कन्वर्ट करना है तो हम क्वांटाइजेशन कुछ भी लेवल इसके अंदर सेटअप करके इसको वन जीरो वन जीरो की फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, तो वो हमारा जो है प्योर डिजिटल सिग्नल आ जाएगा और वो डिजिटल सिग्नल आगे मेमोरी में स्टोर हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो अब हम हॉरिजॉन्टल में देखते हैं, ट्रिगर सर्किट है हमारा। जो ट्रिगर सर्किट है हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, ट्रिगरिंग करने के लिए उसका यूज होता है। मींस जब हमारी हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल प्लेट दोनों पर एक साथ सिग्नल जाता है तो उन्हें एक साथ सेटअप करने के लिए हमें ट्रिगरिंग करनी बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है, जो ये काम ट्रिगरिंग सर्किट करता है। तो ट्रिगरिंग सर्किट यहाँ पर बहुत ही मेन है, तो हमें ट्रिगरिंग सर्किट का काम थोड़ा पता चल गया है। तो इसके बाद हम देखते हैं कंट्रोल लॉजिक का काम।
कंट्रोल लॉजिक का क्या काम है? कंट्रोल लॉजिक हम देखेंगे तो हर एक ब्लॉक के साथ इसकी जो लाइंस हर एक ब्लॉक के साथ जुड़ी है, हर एक ब्लॉक को ये कंट्रोल करता है। जैसे कि सैंपल एंड होल्ड सर्किट के साथ इसकी लाइन जुड़ी हुई है, ए टू डी कन्वर्टर के साथ इसकी लाइन जुड़ी हुई है, मेमोरी के साथ इसकी लाइन जुड़ी हुई है। अगर हॉरिजॉन्टल नीचे digital D to A converter देखें तो इसके साथ भी लाइन जुड़ी हुई है। तो इसका क्या मतलब है कि जो कंट्रोल लॉजिक है वो हर एक पार्ट को, हर एक ब्लॉक की वर्किंग को कंट्रोल करने का काम कर रहा है। किसे किसे कंट्रोल कर रहा है? सैंपल एंड होल्ड सर्किट को, ए टू डी कन्वर्टर को, मेमोरी को। ठीक है बच्चों, तो हर एक को कंट्रोल करने का काम कौन करेगा? कंट्रोल लॉजिक करेगा। मेमोरी में हमें रीड करना है, राइट करना है, इसका काम भी कंट्रोल लॉजिक करता है। मतलब एक साथ ढेर सारे ऑपरेशन को परफॉर्म करने का काम कंट्रोल लॉजिक कर रहा है। ठीक है, तो उसके बाद सिग्नल निकलेगी। ये हमारा सिग्नल हॉरिजॉन्टल मतलब डिजिटल फॉर्म में हमारा जा रहा है डी टू ए कन्वर्टर पर। हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन प्लेट को जा रही है, इसलिए इसका नाम दिया हुआ है हॉरिजॉन्टल डिजिटल सिग्नल। ठीक है बच्चों, और ये जो ऊपर से सिग्नल आ रही है वो भी डिजिटल सिग्नल है, वो वर्टिकल प्लेट पे आ रही है, इसलिए इसका नाम है वर्टिकल डिफ्लेक्शन एम्पलीफायर। तो ये दोनों सिग्नल्स को हमें वापस एनालॉग में कन्वर्ट करना पड़ेगा ताकि हम उसे सीआरटी पे शो कर सकें। ठीक है बच्चों, तो जब हम सीआरटी पे सिग्नल को शो करते हैं तो वह कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में शो होता है, इसलिए एनालॉग फॉर्म में इसे कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो हमें इसको स्क्रीन पे डिस्प्ले करवाना है, हम पैरेलली इसको कंट्रोल करके रखेंगे, वर्टिकल डिफ्लेक्शन एम्पलीफायर और हॉरिजॉन्टल डिफ्लेक्शन एम्पलीफायर। सिग्नल को बूस्ट अप करने के लिए यूज होता है ताकि जितनी भी स्ट्रेंथ उसको शो करने के लिए चाहिए हम इन एम्पलीफायर का यूज करके अपने सिग्नल्स को शो कर सकें। तो ये जो सीआरटी है वो सिग्नल को शो करने का काम करती है। तो हमने इसके हर एक ब्लॉक के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है। अब हमें एमसीक्यू क्वेश्चन अच्छे से समझ आ सकते हैं। Thank you students.